हेलो दोस्तों, मैं आप लोग को इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप लोग किस तरीके से अपना setup file download कर सकते हैं MS office का। जैसे कि आपके पास अगर सेट लाइसेंस की या प्रोडक्ट की है आपके पास, तो किस तरीके से आपने मार्केट से परचेस किया माइक्रोसॉफ्ट का लाइसेंस, तो किस तरीके से अपना setup file download कर सकते हैं और डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र पे या कोई भी ब्राउज़र पे setup.office.com type करना है। उसके बाद आपको आपके पास अगर माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट है तो साइन इन करेंगे, अगर नहीं है तो क्रिएट अ न्यू अकाउंट पर क्लिक करेंगे। ओके, तो जैसे कि मैं यहाँ पे ऐसा दिखा रहा हूँ कि जैसे कि मेरे पास अकाउंट नहीं है, जैसे आप लोग के पास भी माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट नहीं है, जीमेल का अकाउंट है तो भी नहीं, माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट चाहिए, कंपलसरी माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट चाहिए। तो यहाँ क्रिएट या न्यू अकाउंट पर क्लिक करेंगे और मैं आपको एक अकाउंट क्रिएट करना दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप लोग न्यू, अगर आप लोग मार्केट से परचेस किए आप लोग लाइसेंस की, तो किस तरीके से आप लोग क्रिएट कर सकते हो। ओके, यहाँ पे वन क्रिएट पे क्लिक करेंगे और someone@example.com, यहाँ पे अपना कोई भी ईमेल एड्रेस, जैसे कि आप लोग जीमेल एड्रेस क्रिएट करते हैं उसी तरीके से इसको भी करेंगे। जैसे सलाम@ कुछ भी करेंगे। मैं अपना यहाँ पे ईमेल एड्रेस क्रिएट करने की कोशिश कर रहा हूँ। अगर ये अवेलेबल रहेगा तो क्रिएट हो जाएगा। outlook.com ऐसा टाइप करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट करेंगे। जैसे कि एक्सटेंशन आ गया या डोमेन हो गया आपका मेल आईडी का डोमेन हो गया outlook.com या hotmail.com, आप दोनों में से किसी एक को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। ये देखिए, ये सलाम 12121 ऐसा करके किसी बंदे ने पहले से रजिस्टर कर चुका है। तो मैं यहाँ पे एक वन और बढ़ा देता हूँ कि मेरे को सिर्फ ईमेल एड्रेस जनरेट करना है। उसके बाद आप अपने हिसाब से कर लेंगे। अगर ऑलरेडी पहले से रजिस्टर्ड रहेगा तो आपका ये नहीं होगा। तो आप किसी भी तरीके से अपना ईमेल एड्रेस क्रिएट करेंगे, पासवर्ड क्रिएट करेंगे, पासवर्ड भी क्रिएट करेंगे। अपर केस होगा, अपर लेटर होगा, स्मॉल लेटर होगा, सिंबल होगा, दोस्तों अच्छे से हो जाएगा। ओके, ये मैं यहाँ पे कैंसिल कर दे रहा हूँ, इसका कोई मतलब नहीं है। ओके, और यहाँ पे फर्स्ट नेम और लास्ट नेम डालने के लिए दिखा रहा है, तो अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम यहाँ पे एंटर करेंगे। जैसे कि मैं सलाम खान करके डाल रहा हूँ, मैं अपना नाम डाल रहा हूँ। नेक्स्ट करेंगे। उसके बाद यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, डेट ऑफ बर्थ इंटर करेंगे। यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ मैं सेलेक्ट कर दे रहा हूँ।
जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा वो सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे 1998 करेंगे। मैं अपना डेट ऑफ बर्थ डाल रहा हूँ इसके लिए। ओके, यहाँ पे सबसे मुश्किल चीज़ ये होती है इसका पजल। माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट बनाते टाइम पजल सॉल्व करना बहुत प्रॉब्लम हो जाता है। आइडियो भी कर सकते हैं आप लोग, पजल भी कर सकते हैं। ओके, तो जिस तरीके का जिस लोकेशन पे लोकेशन जिस दिशा में आपका हैंड होगा उसी तरीके से आपको ये दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट करना पड़ेगा। ये देखिए हैंड इस तरीके से है, उंगली इस तरीके से दिखा रहा है, तो उसी तरीके से करेंगे। अभी इसका हैंड ये साइड में है तो आप लोग इस तरीके से कर सकते हैं। उसी तरीके से आप लोग को भी ये करना होगा। सबमिट करेंगे। ओके, तो इसका पजल ही सॉल्व करना माइक्रोसॉफ्ट का बहुत इश्यू आ रहा है बहुत सारे अभी आजकल। तो जिस तरीके से हैंड होगा इसका उसी तरीके से आप लोग को, ये देखिए टेलीविज़न का मेरा भी इस तरीके से आ रहा है। तो सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद यहाँ पे देखिए ये फिफ्थ राउंड ले रहा है, 5 राउंड ले रहा है। ये किस तरीके से आपको करना है, ये देखिए हैंड इस तरीके से है, तो मैं बाइक इस तरीके से सबमिट कर रहा हूँ। देखते हुआ कि नहीं, वेरिफिकेशन कंप्लीट। जिस तरीके से मैं प्रॉपर तरीके से किया, हो सकता है आपका फेल्ड हो जाए तो फिर से ट्राई करना है। ऐसा नहीं कि आपका अकाउंट का कुछ इशू है, ऐसा नहीं। और फिर उसके बाद आपका अगर अकाउंट आपका बन जाता है, वेरिफिकेशन कंप्लीट हो जाता है, तो आप लोग को फिर दोबारा यहाँ पे इंटर your product की इंटर करेंगे अगर आपके पास लाइसेंस है तो। मैं जैसे कि वीडियो स्टार्ट होने से पहले भी मैं बताया था, आप ये वीडियो तभी आपको काम आएगी अगर आपके पास लाइसेंस है या प्रोडक्ट की है आपके पास, तो ये वीडियो आपके काम आएगी। मैंने इस वीडियो में कोई भी क्रैक वर्जन नहीं बताया है, मैं इस वीडियो में कोई फर्जी काम नहीं बता रहा हूँ। अगर आपके पास लाइसेंस की है, प्रोडक्ट की है, तो ये वीडियो आपके काम का है। अगर आप सोचते हैं मैं फ्री में इंस्टॉल कर लूँ, फ्री में यूज करूँ, तो फ्री वाला कोई भी चीज़ यहाँ पे नहीं मिलेगा। मेरे चैनल पे कोई भी चीज़ फ्री में नहीं मिलेगा। फ्री में वही ट्रिक मिल सकता है। ओके, मैं ये कि आपको क्यों दिखा रहा हूँ, क्योंकि ये आप प्रोडक्ट की किसी दूसरे ईमेल एड्रेस से रिडीम नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये रिडीम ऑलरेडी हो चुका है। इसके लिए मैंने ये आपको दिखाया है, ये ऑलरेडी रिडीम हो चुका है। जैसे कि यहाँ पे दिखा रहा है this product key was already redeem by ये ईमेल एड्रेस। अगर आप लोग ईमेल एड्रेस क्रिएट करते हैं तो वो ईमेल एड्रेस पे वो रिडीम आपको दिखाएगा। तो वो सबसे ध्यान देने वाली ये बात है कि आप लोग जिस ईमेल एड्रेस से आप लोग रिडीम करते हैं उसको, प्रोडक्ट की को, तो आप लोग ध्यान में रखेंगे उसका यूज़र आईडी और पासवर्ड। ओके, फिर थर्ड नंबर पे ये आ जाता है कि गेट your apps.
तो वहाँ पे आप लोग को डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा, डाउनलोड करेंगे और इंस्टॉल कर देंगे। ओके, बाद में एक्टिवेट करना रहेगा, उसी ईमेल एड्रेस से आप लोग एक्टिवेट भी कर सकते हैं। ओके, इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.